सब्सक्राइब कीजिए गवर्नमेंट जॉब्स एकेडमी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Hello students, this is Satish Verma, faculty of mathematics. Welcome to Government Jobs Academy. दोस्तों, आज हम math के कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स और ऐसे फंडामेंटल्स के ऊपर बात करने जा रहे हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइक कुछ ऐसे मल्टीप्लिकेशंस, डिवीजन, सब्ट्रैक्शंस की बात करेंगे जो आप पहले अपने ट्रेडिशनल मेथड से करते थे, लेकिन अब आप कुछ ऐसी चीज़ें सीखेंगे नई और अप्लाई करके देखेंगे, फिर देखना आप अपने तरीके से करते थे और जो मैं बताऊंगा उसमें आपको कितना फ़र्क लगेगा। ठीक है, लाइक मैं बताऊंगा कि आपको 2 डिजिट से कैसे मल्टीप्लाई करनी है, 3 डिजिट से कैसे मल्टीप्लाई करनी है, क्या मैट्रिक्स मेथड होता है, कैसे हम 11, 12 और 13 को किसी भी डिजिट से मल्टीप्लाई करें और बहुत ईजिली कैसे कर सकते हैं। कुछ मेरे पार्ट्स इसी चीज़ के ऊपर आएंगे। देखिए, कोई भी गाइस, कोई भी चीज़ है, लाइक हम कोई गेम खेलते हैं, पहले हम उसके फंडामेंटल्स पे काम करते हैं। तो बस अब math की गेम हम खेलने जा रहे हैं, उससे पहले मैं आपको कुछ फंडामेंटल्स के बारे में बताऊंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए बात करते हैं 2 डिजिट की मल्टीप्लिकेशन की, 3 डिजिट की मल्टीप्लिकेशन की, और फर्दर जैसे हम आगे बढ़ेंगे, जैसे हमारे पास कोई भी 2 डिजिट की मल्टीप्लिकेशन आती है, हमने उसको कैसे करना है। ठीक है, पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ कि हमारे पास कोई चीज़ है, 88 है, 88 को 50 से मल्टीप्लाई करना है। आप अपने तरीके से करोगे तो आप वही 50 यहाँ लिखोगे, फिर उसको मल्टीप्लाई करोगे। ठीक है, ऐसे नहीं करना। 50 से किसी भी डिजिट को मल्टीप्लाई करना होता है, उसका हाफ करके पीछे 2 जीरो लगा दी। ठीक है, कोई बड़ी वैल्यू आएगी 4846, इसको 50 से मल्टीप्लाई करना है, हाफ किया इसका, पीछे 2 जीरो लगा दी। ठीक है, तो ये बेसिक सी चीज़ है, मैंने आपको बताई है। बस इसी के ऊपर हम आगे बात करेंगे अभी कि कैसे 2 डिजिट को या 3 डिजिट को हम मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे मैं आपको बता दूं कि हमारे पास कोई है 34 को हमने 38 से मल्टीप्लाई करना है। आप अपने ट्रेडिशनल मेथड से चलोगे, टाइम लोगे, लेकिन पहले मैं आपको बहुत बेसिक से ABCD से सिखाऊंगा। लाइक हमारे पास ये 4 डिजिट की वैल्यू है, 2 डिजिट ऊपर 2 डिजिट नीचे है। कैसे मल्टीप्लाई करना है, फर्स्ट स्टेप में पहले इनको मल्टीप्लाई करेंगे B into D, second step में क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे यानी A into D plus B into C। Third step में क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करेंगे A into C। ठीक है, यही चीज़ हम यहाँ पर फॉलो करते हैं। देखिए मैंने क्या बोला था, इनको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई किया 32 आ गया, 2 3 कैरी फॉरवर्ड हो गया। इनको करेंगे क्रॉस यानी 24 और 12 और 3 ये, ठीक है, यानी 9 और 3।
39, 3 यहाँ पर कैरी अगेन फॉरवर्ड हो गया, ठीक है। अब करेंगे हम 9 और 3 12, यानी 1292, ये आपका आंसर आ गया। एक वैल्यू और डिस्कस कर लेते हैं। लाइक हमारे पास है 28 को हमने 24 से मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई किया 32, 3 कैरी फॉरवर्ड हो गया, 8 और 16 24 और 3 27, 2 कैरी फॉरवर्ड हो गया। इनको मल्टीप्लाई किया 4 और 2 6, 6 2 7, 6 7 2, ठीक है। एक बड़ी वैल्यू डिस्कस कर लेते हैं। लाइक हमें 78 को 48 से मल्टीप्लाई करना है, वही करेंगे। इनको मल्टीप्लाई किया सबसे पहले स्टेप में 64 आ गया, 4 यहाँ 6 कैरी, इनको किया 72, 76, सॉरी 56, इनको किया 32 और ये 6 इसमें अगेन हो जाएगा, प्लस 4 हो गया, 12 और 2 14, 8 और 1 9, ठीक है। 5 कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, 9 कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इनको करेंगे हम 28 और 9 37, 3 7 44। बड़ी वैल्यू को छोटी वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करना है आपने 2 डिजिट से सीख लिया। छोटी छोटी चीज़ें हैं ये, आप खुद प्रैक्टिस करना तब आप बहुत अच्छे से इस चीज़ के ऊपर कमांड हासिल कर लोगे। अभी मैंने 2 डिजिट की बात कर ली है, 3 डिजिट की बात करते हैं। 3 डिजिट में कैसा होगा, यही स्टेप ABC से सिखाऊंगा। देखिए गाइज, मैं आपको सिर्फ एक अप्रोच बता रहा हूँ, एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, आपको खुद ट्राई करनी है कम से कम 10-20 वैल्यू अपने आप। 3 डिजिट की बात करते हैं। 3 डिजिट लाइक हमारे पास 2 4 2 और 6 2 3 है, इसको मल्टीप्लाई करना है। पहले मैं आपको ABCD से सिखा दूं, स्टार्टिंग है, कहीं पर कोई स्टेप मिस ना हो। लाइक हमारे पास ये है, इसको मल्टीप्लाई करना है, वही फर्स्ट स्टेप में ध्यान देना, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है C into F। Second step में इनको मल्टीप्लाई करना है, यानी B F E C, B into F plus E into C। Third step ध्यान देना, थर्ड स्टेप में हम लास्ट वालों को और बीच वाले को मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को, इन दोनों को और इन दोनों को, ठीक है। A into F plus C into D plus B into E, ठीक है। फोर्थ स्टेप में हम क्या काम करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करेंगे, यानी D into B plus A into E, और फिफ्थ स्टेप लास्ट वाले को A into D।
देखिए ये चीज़ ABCD से इसलिए सिखाई जा रही है ताकि आप कोई भी स्टेप मिस ना करें अपने। मैं भी इस पर अप्लाई करके बताऊंगा, फिर उसके बाद आपने क्या काम करना है, खुद 5, 10 या 15 वैल्यू लेनी है, प्रैक्टिस करनी है। देखिए इनको मल्टीप्लाई किया 6 आ गया, इनको किया 12 और 4 16, ठीक है, 1 कैरी फॉरवर्ड हो गया। फिर इनको किया लास्ट वालों को, ठीक है, यानी 6, इसको किया 6 आ गया, इसको किया 12 यानी 18, और फिर इनको किया 8 यानी 26 और 1 27, 2 कैरी फॉरवर्ड हो गया, ठीक है। दोबारा रिपीट कर देता हूँ। देखिए पहले इसको इससे किया 6 आ गया, इसको इससे किया 6 आ गया, फिर 12, 6 और 12 18, फिर इनको किया 8, 18 और 8 26, और हमारे पास एक पहले था उसको 27, वन कैरी फॉरवर्ड था जो उसमें ऐड कर दिया, 2 हमारे पास रह गया। अब इनको करना है आपस में, यानी 4 और 24 28 और 2 30, ठीक है। इनको किया 4 24 28, 2 था हमारे पास, प्लस किया 30 हो गया, 3 कैरी फॉरवर्ड हो गया। लास्ट टाइम में इनको करेंगे 12 और 3 15, ठीक है गाइस। ये हमारे पास 3 डिजिट की वैल्यू होगी। अब कोई भी इतनी कॉम्प्लिकेटेड वैसे पूछी नहीं जाती, लेकिन फिर भी हमें पता होना चाहिए अप्रोच क्या है, ठीक है। एक वैल्यू और डिस्कस कर लेते हैं ताकि और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। लाइक 2 6 3 और 4 8 2, इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। पहले इन दोनों को करेंगे, 6 आ गया, फिर इन दोनों को करेंगे, ठीक है, यानी 12, ध्यान देना 12 और 24 36, 6 आ गया, 3 कैरी फॉरवर्ड हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप, इनको प्लस किया, इनको प्लस किया, मल्टीप्लाई किया, फिर इनको प्लस किया, यानी 4 और 12 16, पहले इनको किया यानी 4 आ गया, फिर इनको किया 12 आ गया, ठीक है, फिर इनको किया 48 आ गया, और 3 हमारे पास पहले था, ठीक है। अब इनको ऐड कर दिया, 10 और 7 17 और 1 6, ठीक है, यहाँ पर 7 आ गया और 6 कैरी फॉरवर्ड हो गया। नेक्स्ट स्टेप देखिए, इन दोनों को करना है हमने अब, ठीक है, यानी 16 और 24, ठीक है, 16 24 और 6 ये वाला, यानी 10 16 और ये 4, ठीक है, 6 आ गया, 4 कैरी हो गया। प्लस करके इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। 4 कैरी फॉरवर्ड हो गया, ठीक है। अब हमारे पास लास्ट स्टेप बचा है, यानी इन दोनों करेंगे 8 और 4 12, ठीक है। ये हमारे पास 3 डिजिट की मल्टीप्लिकेशन हो गई। अब बात करेंगे उस चीज़ के ऊपर कि हमारे पास अगर कोई 2 डिजिट में आ जाए और एक 3 डिजिट में, उससे कैसे ओवरकम करें, उससे कैसे हम जल्दी कैलकुलेट करें, ठीक है। दोस्तों मैंने दो एक वैल्यू ली है जिससे आपको बताया गया है कि आपने किस तरीके से इस चीज़ के ऊपर प्रैक्टिस करनी है। अभी खुद आप 10-12 वैल्यू लेके और इसी कॉन्सेप्ट को फॉलो करके आप करना, फिर देखना, ठीक है। अब एक बात करता हूँ मैं मैट्रिक्स मेथड की। अगर हमारे पास 2 डिजिट में और 3 डिजिट में अगर कोई वैल्यू आ जाए, ठीक है, 2 डिजिट में और 3 डिजिट में अगर कोई वैल्यू आ जाए। देखिए अगर मैं बोलूँ 6 7 8 इंटू 32, इसको हमने मल्टीप्लाई करना है, तो इसको हम किस तरीके से करते हैं, हमने 6 7 8 3 2, जितने रो बॉक्स बना के, जितने रो उतने कॉलम, ठीक है। इस 6 को मैं यहाँ लिख देता हूँ 6 7 8, जितने रो उतने कॉलम, ठीक है। इसको इससे मिला दिया, इसको इससे मिला दिया डायगोनली, ठीक है। ध्यान देना अब करना क्या है, इस 6 को पहले इससे फिर इससे, सेम 7 को इन दोनों से, 8 को इन दोनों से, 6 को किया 18 आ गया, 6 को किया 12 आ गया, फिर 7 को किया 21, 14, 8 को किया 24 और 16। अब ध्यान देना करना क्या है, इनको डायगोनली ऐड करना है। डायगोनली 6 आ गया, इसमें कितना है हमारे पास 4 और 8 और 1 9। अब इसमें पूरे में कितना है हमारे पास 2 और 2 4 और 2 6, इसमें कितना है हमारे पास 10 और 1 11। अब ध्यान देना 1 जो बचा यहाँ कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, यानी 2 2 1 6 9 6। एक वैल्यू और ले लेते हैं, लाइक हमारे पास है 6 4 2, सॉरी ये ले लेते हैं हम 5 7 8 into 43, same approach 5 7 8, जितने रो उतने कॉलम, ठीक है। 4 और 3, इसको थोड़ी सी ऊपर लिख देता हूँ, 5 7 8 और 43, ठीक है। 4 यहाँ लिख दिया और 3 यहाँ, जितने रो उतने कॉलम, ठीक है। ऐड कैसे करना है ध्यान देना, इसको इससे, इसको इससे मिलाया, इसको इससे और इसको इससे, ठीक है। वही 5 को इन दोनों से, यानी 20 15 28 21, 8 को इससे 32 और 24। ऐड कैसे करना है डायगोनली, यानी 4 आ गया, इसको किया पूरे को 5 आ गया, 2 तो 4 और 1 5, ठीक है। अभी नहीं किया, 10 और 5 15 और 3 18, इस पूरे को ऐड किया 10 5 15 और 3 18, 1 कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा इस वाले डायगोनल में, यानी 2 और 2 4, लास्ट में रह गया 2, ठीक है। आप इस कॉन्सेप्ट को जो है 2 डिजिट पे भी लगा सकते हो, 3 डिजिट पे भी लगा सकते हो। मैं लगा के दिखा देता हूँ, एक मैं 2 डिजिट का भी ले लेता हूँ, एक क्वेश्चन, एक मल्टीप्लिकेशन 2 डिजिट की भी ले लेते हैं।
लाइक हमारे पास मैं बोल देता हूँ वही 2 डिजिट वाला 4 6 इंटू 53, वही सेम कॉन्सेप्ट आप लगा सकते हो। 4 6 5 3, बॉक्स बना लिया, जितने रो उतनी कॉलम, ठीक है। डायगनली ऐड कर दिया इनको, डायगनल बना दिया ऐसे, इसको किया 20, इसको किया 12, इसको किया 30, इसको किया 18, डायगनली ऐड किया 8 3 4 2, यानी 2 4 3 8। 2 डिजिट में भी लगा सकते हो इसे, 3 डिजिट में भी लगा सकते हो। और ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, खुद प्रैक्टिस करने से आएगा। आपने देख लिया, नोट्स बना लिए, अब आपका क्या काम है, खुद वैल्यूज़ लीजिए कम से कम 8 से 10 और खुद प्रैक्टिस कीजिए। फिर देखना जब आप पहले अपने ट्रेडिशनल मेथड से करते थे तब कैसे करते थे, और अब जब मैंने आपको बताया अब आप कैसे करोगे, ठीक है। अब मैं कुछ ऐसी चीज़ के ऊपर बात करूंगा लाइक कि 5 की मल्टीप्लिकेशन जो मैंने बताई है, 5 की, 50 की, 25 की, 125 की, ठीक है। इन चीज़ों के ऊपर भी बात करते हैं और 11, 12 और 13 की मल्टीप्लिकेशन, इसके बारे में बात करते हैं कि हम कैसे करते हैं, ठीक है। तो आपने नॉर्मली 11 की मल्टीप्लिकेशन सुनी होगी, लेकिन 12 और 13 की देखना कैसे होगी। देखिए मैं अभी पहले बात करूंगा कि 5 की और 50 की, 25 की और 125 की, ठीक है। 5 को 50 को कोई भी डिजिट आ जाए हमारे पास, 25 और 125, ठीक है। कोई भी डिजिट से इनको कैसे मल्टीप्लाई किया जाता है। 5 का मैंने बता दिया, दोबारा बता देता हूँ। 4 8 इंटू 5 करना है, 2 4 हाफ किया, पीछे 1 0, ठीक है। 50 है तो 2 0, 5 है तो 1 0। बड़ी वैल्यू ले लेते हैं लाइक 4 9 3 2, इसको हमने 5 से मल्टीप्लाई करना, हाफ किया, इसका हाफ किया, 4 6 6, पीछे 0 लगा दी 1, ठीक है। हाफ किया इसका, ठीक है, इसका हाफ किया 4, 1 कैरी हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा, फिर 1 कैरी हो जाएगा, 6 आ जाएगा, पीछे 0 लगा दी। 50 होता तो हम 2 0 लगा देते, ठीक है। 5 की और 50 में सिर्फ डिफरेंस इतना है कि 50 है तो 2 0 लगाएंगे, 5 है तो 1 0 लगाएंगे। अब बात करते हैं 25 की। 25 होता क्या हमारे पास 1/4। कोई भी वैल्यू 25 से आ जाए हमारे पास, लाइक मैं बोल दूं कि 8 4 8 4 4 8 को हमने 25 से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। कुछ नहीं करना, इसको 4 से डिवाइड करके पीछे 2 0 लगा देनी है, यानी इसका हाफ 4 से डिवाइड किया 2 1 1 2, पीछे 2 0 लगा दी, that is answer, ठीक है। 25 से किसी को मल्टीप्लाई करना है, उसको 4 से डिवाइड करके पीछे 2 0 लगा दी। लाइक मैं बोल दूं कि 4 44816, इसको हमने 25 से मल्टीप्लाई करना, 4 से डिवाइड करेंगे 1 1 2 0 4, पीछे 2 0, ठीक है। तो ये चीज़ें एक ऐसी हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं, जब आप DI या बड़े क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन करोगे तब आप जब ये चीज़ें आपके दिमाग में होगी तब आप पेन और पेपर थोड़ी ना उठाओगे, वहाँ पे करने थोड़ी ना बैठोगे कि 50 को इससे मल्टीप्लाई करता हूँ या 25 को इससे मल्टीप्लाई करता हूँ, सीधा 4 से डिवाइड करके पीछे 2 0 लगा दीजिए। तो ये चीज़ें गाइज ऐसी हैं, जब आप खुद प्रैक्टिस करोगे तभी आएंगी। आप नोट्स बना लोगे, आप देख लोगे, तो आपका काम क्या है अब इससे यूज टू होना, इनको प्रैक्टिस में लाना। जब भी आप मॉक दोगे, कुछ भी दोगे तो उसके ऊपर करना। अभी मैं बात करता हूँ 125 की। 125 में क्या कॉन्सेप्ट लगेगा? 125 को हम 8 से डिवाइड करते हैं और पीछे 3 0 लगा देते हैं, ठीक है। लाइक हमारे पास आ जाए 4864 को हमने 125 से मल्टीप्लाई करना है। करेंगे क्या हम इसको करेंगे किससे मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे 8 से। 8 से मल्टीप्लाई करा 6 0 8, पीछे कितनी जीरो है 3 0, 125 से मल्टीप्लाई हो गया। एक वैल्यू और ले लेते हैं, लाइक हमारे पास आ गया 8 3 2 और 4 8, 125 से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। क्या करेंगे 8 से डिवाइड करेंगे, 1 इसको किया 0 4, ठीक है, इसको किया 0 6, पीछे 3 0, ये हमारे पास 125 से मल्टीप्लाई हो गए। तो अभी आप इन वीडियोस को, इन कॉन्सेप्ट्स को देख रहे हो और आपको लग भी रहा होगा कि कितना इजी है। तो आया कैसे, किस तरीके से आप इस चीज़ के ऊपर यूज होगे, प्रैक्टिस से, ठीक है। तो अगली वीडियो में मैं आपको 11, 12 और डिविजन्स के कुछ फंडामेंटल्स या कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐसे बताऊंगा इसी तरीके से, जो आपके सिर्फ और एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा जरूर, मतलब बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। लाइक ऐसा नहीं होता कि मैं आपको कंटेंट इतना दे दूं और आप उस चीज़ के ऊपर प्रैक्टिस ना कर पाए। आपको भूख कितनी है, 2 रोटी की, ठीक है। अगर आप 20 रोटी खाओ या 10 खाओ ना, 2 पचा पाओगे ना वो 10 का फायदा होगा। तो बात उतनी करेंगे जितनी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में जो मैंने आपको बताया 11, 12, 13 और कुछ अदर कॉन्सेप्ट्स के जो भी फंडामेंटल्स होंगे वो मैं लेके आऊँगा। तो thank you for watching this video. तो बने रहिए।